Hello everyone, welcome to Score High Classes. सबसे पहले आपको नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो आज हम अपने क्रैश कोर्स को स्टार्ट कर रहे हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, हम लोग क्लास 10th ट्रिगो स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहले हम इसके ओवरव्यू को देखते हैं कि इसमें हम लोग क्या सब कवर करने वाले हैं। बिल्कुल बेसिक से इसको कवर करेंगे। सबसे पहला हमारा आता है इंट्रोडक्शन। सेकेंड में हम देखेंगे trigonometric ratios, trigonometric ratios and some specific angles. जैसे कि आपको 0 डिग्री के लिए देखना है, 45 डिग्री के लिए देखना है, 30 डिग्री के लिए देखना है, 60 डिग्री के लिए और 90 डिग्री के लिए। उसके बाद हम ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी देखेंगे, जिसमें जैसे आपको दिया रहेगा sine square plus cos square क्या होता है, sec square plus tan square क्या होता है, सो ऑन। तो हम समझते हैं सबसे पहले trigonometry जो है यह एक Mathematics का ब्रांच है, जिसमें हम एक ट्रायंगल का साइड्स और एंगल के बीच में हम उसका रिलेशनशिप देखते हैं। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ भी है, trigonometry is the branch of mathematics that studies relationship between the sides and angle of a triangle. Trigonometric ratio होती क्या है, इसे हम सबसे पहले देखते हैं कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, और इसमें जो हम ट्रायंगल लेने वाले हैं वो राइट एंगल ट्रायंगल लेने वाले हैं, और trigonometry ओनली फॉर ट्रायंगल के लिए अप्लीकेबल होता है, इसलिए हम ट्रायंगल की बात करने वाले हैं इसमें, और वो भी राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में। तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जो है इसमें हम साइड्स के रेशियो को देखते हैं। सबसे पहले अगर आप किसी ट्रायंगल का साइड का रेशियो लिखो, उसके बाद अगर उसको कुछ नाम दे दो तो उसी को हम बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। तो हम इसमें देखने वाले हैं एक्यूट एंगल है यहाँ पे, एक तो 90 है और यहाँ पे दो एक्यूट एंगल है, एंगल सी पे और एंगल ए पे। Some important terms related to triangle देखते हैं। सबसे पहले हम एक ट्रायंगल को ड्रॉ करेंगे। नाम ए बी सी दिया है हमने ट्रायंगल को, और यहाँ पे थीटा लिया है, एक एंगल लिया है जो सी पे है, उसका नाम हमने दिया है थीटा। ये भी एक क्या है, ग्रीक लेटर से लिया गया है जो एंगल के लिए यूज होता है। ये थीटा के ठीक सामने वाला जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर।
हाइपोटेनियस, स्लेंट वाला जो पार्ट होता है उसको हाइपोटेनियस बोलते हैं, ये फिक्स होता है। और जो बच जो बच गया वो हमारा क्या, बची हुई जो साइड्स है वो क्या हुई, हमारी बेस हो गई। दूसरा कोरस थ्योरम क्या होता है उसे हम देखते हैं। हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। आई होप आप लोगों को ये सब पता होगा। तो हम दो ट्रायंगल बनाते हैं और इसमें जो लेने वाले हैं उसमें थीटा की वैल्यू दो एक्यूट एंगल आपको दिख रहा होगा, मैंने बताया भी है। तो दोनों तरफ से मैं एक बार इधर से लेता हूँ, एक बार इस तरफ से लेता हूँ। तो मैंने आपको बताया कि थीटा के ठीक सामने वाला जो होता है वो परपेंडिकुलर होता है। ये तो फिक्स है हमारा, ये तो हमारा फिक्स है, इसमें भी फिक्स है, इसमें भी। और ये तीनों चीज़ जो है, ये हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर और बेस, ये तीनों आपके इस एंगल थीटा पे डिपेंड करता है। इसलिए थीटा के ठीक सामने वाला क्या होता है, परपेंडिकुलर, और ये हाइट और बची हुई साइड जो हो गई वो बेस। उसी प्रकार इधर देखते हैं, थीटा के ठीक सामने वाला क्या हो गया, परपेंडिकुलर, यह हाइपोटेनियस फिक्स है, और जो बची हुई साइड है वो क्या हो गया हमारा, बेस हो गया। अब हम देखते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो छः होते हैं, sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट। सबसे पहले राइट एंगल ट्रायंगल लेते हैं, ए बी सी। मैं यहाँ पे दो बनाता हूँ, ए बी सी। दो क्यों हमने लिया है, क्योंकि मैं यहाँ पे एंगल थीटा इस तरफ लेने वाला हूँ और एक मैं इस तरफ लेने वाला हूँ, क्योंकि हमारे पास दो एक्यूट एंगल हैं, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो मैंने आपको बताया कि साइड्स के रेशियो को अगर आप नाम दे दोगे तो उसको बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। सबसे पहला जो हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आता है वो हमारा क्या होता है, साइन थीटा। साइन थीटा क्या होता है, पी बाई एच। सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं, इसके ठीक सामने वाला पी होता है, ये एच फिक्स है और बची हुई साइड बेस। इसमें भी उसी प्रकार ये P हो गया, ये H हो गया और ये क्या हो गया, बेस हो गया। सबसे पहला जो हमारा है sine theta P by H. यहाँ से अगर आप देखोगे, लेंथ देखोगे ट्रायंगल का, तो क्या है यहाँ पे A B upon A C. दूसरा हमारा क्या है, कॉस थीटा। कॉस थीटा क्या होता है, B by H, B C upon A C. Third है हमारा टेन, टेन थीटा है हमारा पी बाई बी। अगर इसके लेंथ को आप देखो तो पी हमारा हो गया ए बी और बेस हो गया हमारा बी सी। चौथा हमारा है cosec theta. Cosec theta opposite होता है किसके, साइन के। ये क्या होते हैं, अपोजिट होता है। तो अपोजिट होता है तो इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन साइन थीटा। इसकी वैल्यू अगर आप देखोगे तो क्या हो जाएगा, ये एच बाई पी हो जाएगा। यहाँ से आपको A C upon A B हो जाएगा। पांचवा हमारा है सेक थीटा। सेक थीटा क्या होता है, कॉस थीटा का अपोजिट होता है। तो यहाँ से आपको एच बाई बी मिलेगा, यहाँ से A C upon B C हो जाएगा। लास्ट हमारा है कॉट थीटा। कॉट थीटा क्या होता है हमारा, टेन का, ये भी टेन का क्या है, अपोजिट होता है। यहाँ से आप लिखोगे तो क्या आ जाएगा, B by P, B C upon A B. अगर आप यहाँ से लिखना चाहो तो आप छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो यहाँ भी इसी प्रकार लिख सकते हैं जैसा कि आपको मैंने बताया है। तो इसमें भी आप लिख सकते हो यहाँ से साइन थीटा क्या हो जाएगा, पी बाई एच होता है। ये आपको बिल्कुल याद कर लेना है कि साइन थीटा क्या होता है, पी बाई एच होता है। और यहाँ से पी की वैल्यू अगर आप देखोगे इस ट्रायंगल के लिए तो ये हो जाएगा B C upon A C हो जाएगा। कॉस थीटा अगर देखोगे यहाँ से तो आपका क्या होता है, हमें याद करना है कॉस थीटा क्या होता है, बी बाई एच होता है। इसको बिल्कुल याद करके रखेंगे, हम आसानी से साइड्स को लिख सकते हैं अगर ये हमें याद रहेंगे। तो यहाँ से क्या होंगे, बेस हमारा हो गया ए बी और हाइपोटेनियस हो गया ए सी। थर्ड है हमारा टेन थीटा। टेन थीटा क्या होता है, पी बाई बी। पी आपका, पी का वैल्यू क्या है, बी सी, और बी का वैल्यू है ए बी।
यहाँ से कोसेक थीटा देखते हैं। कोसेक थीटा क्या होता है? कोसेक थीटा क्या होता है आपका साइन का अपोजिट है। यहाँ से अगर आप लिखोगे तो एच बाई पी हो जाएगा। एच की वैल्यू ए सी, पी की value B C. Sec theta को देखते हैं, ये क्या है हमारा कॉस का अपोजिट है, कॉस थीटा का अपोजिट, ये क्या हो जाएगा आपको एच बाई बी हो जाएगा। यहाँ से अगर आप एच लिखोगे तो ए सी, बी की वैल्यू क्या है ए बी। और लास्ट में हमारा आता है कॉट थीटा, ये भी क्या है टेन का अपोजिट है, तो हम लिख लेंगे टेन का अपोजिट। यहाँ से लिखेंगे टेन क्या है हमारा पी बाई बी, तो यहाँ से आ जाएगा बी बाई पी। अगर वैल्यू लिखोगे तो A B upon B C. Thank you so much for watching.